अब आता है audit working paper. देखो दोबारा बोल देता हूँ, सॉरी, ऑडिट करने से पहले की जो चीज़ें होती हैं, जानकारी होती हैं, जो हम डेटा इकट्ठा करते हैं, ठीक है, ऑडिट करने से पहले जानकारी, डेटा इकट्ठा करना, डॉक्यूमेंट अपने पास मंगवाना या फिर क्लाइंट से लेना, तीसरे से मांग लेना, यहाँ तक का काम होता है। सब कुछ रखते हैं हम ऑडिट नोटबुक में। अब ऑडिट करने के बाद जब हम ऑडिट कर रहे होते हैं उसके बाद जो भी हम डॉक्यूमेंट इकट्ठा करते हैं, सबूत इकट्ठा करते हैं, ये सब कहाँ जाता है? वर्किंग पेपर में, ठीक है। ये बेसिक डिफरेंस है audit working papers में और ऑडिट नोटबुक में। कोई आपसे पूछ ले कि दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या है, तो ये डिफरेंस आपका बेसिक डिफरेंस होता है, ठीक है दोस्त। चलो पढ़ लेते हैं इसको। Audit working paper are outcome of documentation process. यहाँ समझ में नहीं आएगा, आगे पढ़ते हैं। तो अब देख लेते हैं आउटकम जो आपने ऑडिट किया है उसमें जो भी आपने डॉक्यूमेंट इकट्ठे किए, आगे पढ़ता है तब ज़्यादा समझ आएगा। Working papers are record of various audit procedure performed. जो भी आपने ऑडिट प्रोसीजर परफॉर्म किए हैं, जो ऑडिट टेक्निक लगाई है, जो स्टार्टिंग पढ़ा था ना, वो टेक्निक निकालने के बाद जो भी आपने डॉक्यूमेंट वगैरह इकट्ठे किए हैं अपने पास, वो सब आ जाएंगे audit working paper में, ठीक है। जैसे एविडेंस, सबूत, एलोकेशन ऑफ वर्क, पूछताछ करने के बाद आप ये होगा ना, आपने सारी पूछताछ कर ली, अब आपने क्या किया, जो एक्सपीरियंस बंदा उसको लगाया आपने जहाँ पे सबसे ज़्यादा फ्रॉड होने का चांसेस है वहाँ पे, जो नया बंदा है <laughs> उसको आपने कहाँ लगाया था, जहाँ पे फ्रॉड होता ही नहीं है, कि तू एक बार एक्सपीरियंस ले ले बेटा, ठीक है। Audit working paper are the are the documents evidence that an auditor collect and retain with himself during the audit. देखो, collect and retain with himself, audit working paper वो अपने पास ही रखता है। ये चीज़ याद रखना, अभी आगे बताऊंगा, ऐसा ये इसको मैंने हाईलाइट क्यों कराया आगे बताऊंगा, अभी के लिए सिर्फ ये याद रखना कि अपने पास रखता है ऑडिट पेपर। अब देखो यहाँ पे भी एक चीज़ क्या है, पहले तो ये लिख लो, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब यहाँ पे देखो ऑब्जेक्टिव और एडवांटेजेस आप दोनों एक ही पॉइंट में लिख सकते हो। Audit working paper का फायदा क्या है भाई, क्या फायदे हैं, किसको कितना काम देना है, अमाउंट ऑफ वर्क डन, कितना काम हो गया है, वही चीज़ जो हमने ऑडिट प्रोग्राम में पढ़ी थी ना, वही लगभग लगभग यहाँ पे भी काम आएगा। <clears throat> किसको कितना वर्क अलोकेट करना है, ऑडिटर पे और उसके स्टाफ को, ठीक है। इससे आपकी एफिशिएंसी पता चलती है, जब आपने काम निकाल लिया, सब कुछ काम कर दिया, अब आपके पास जो डॉक्यूमेंट आ गया, जो आपने गलतियाँ निकाली, उन गलतियों को देख के ही पता चलता है कि आपके अंदर कितनी नॉलेज है। <clears throat> आपका जो सीनियर होगा वो समझ जाएगा कि अच्छा ये छोटी सी गलती निकाल के तो मेरे पास आ गया, इसका क्या करूँ मैं, कोई ऐसी चीज़ निकालना जो कंपनी पे हैवी इम्पैक्ट डालें और हम उसकी गलतियाँ कहीं पे लिखवा भी सकें, अपने ऑडिट रिपोर्ट में अच्छे से उस गलती को मेंशन कर सकें, ऐसे नहीं छोटी मोटी गलती निकाल के ले आया, तो उससे एफिशिएंसी भी पता चलती है स्टाफ की। In case of change of negligence against the auditor, working paper are use to evidence subsequent and opinion of the auditor. अगर मान लो, क्या बोलते हैं, देखो अगर जैसे हमने वो सब, आज क्लास में स्टार्टिंग में वो पॉइंट पढ़ा था ना, auditor is a watch dog not a blood hound, वहाँ पे कंपनी ने ऑडिटर पे केस कर दिया कि तूने ढंग से काम ही नहीं किया था, राइट। बट क्या होगा अगर हमारे पास वर्किंग पेपर रहेंगे तो मैं क्या बोलूँगा कि देखो मैंने तो ढंग से काम किया था, मैंने तो आपने जो स्टॉक रजिस्टर दिया था मैंने तो वो चेक किया था, इसमें तो मुझे सारी चीज़ें चेक ही लगे, सही लग रही थी। कल को कंपनी यही बोल दे, फिर से बोल दे कि तूने तो ढंग से काम ही नहीं करा, तूने तो सारी चीज़ें चेक ही नहीं करी, तो हम क्या बोलेंगे, नहीं देखो मेरे सबूत देखो, जो मेरे पास वर्किंग पेपर हैं मैंने सारी चीज़ें चेक की थी और जो आपने डॉक्यूमेंट मुझे दिए थे उसके हिसाब से मैंने सब कुछ ढंग से चेक किया हुआ है। तो ये अपने आप को बचाने के भी काम आते हैं ऑडिट वर्किंग पेपर, इस पॉइंट में वो लिखा है, ठीक है। चौथा, working paper form permanent record of <coughs> audit conducted on the client record, therefore they can be used by the client. नहीं नहीं, records are lost damage later on, ये गलत पॉइंट तो यहाँ पे नहीं आ गया। Working paper form permanent record of audit conducted on the client's record, therefore they can be used by the client, they can be used by the client for its record lost. नहीं, यहाँ पे क्या करना, देखो दोस्तों यहाँ पर ना आप ये आगे वाला पॉइंट काट देना, ये पॉइंट और ये पॉइंट मैं अभी बात नेक्स्ट पॉइंट में डिस्कस करूँगा, ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ। Working paper help the auditor to planning, मतलब वर्किंग पेपर जो रहेंगे अगर हमारे पास सारा सबूत सब कुछ बने रहेंगे तो अगली बार की ऑडिट प्लान करने के लिए काम आएंगे नेक्स्ट ईयर। बस इस पॉइंट में इतना दे रखा है। चलो आगे, दो तरह के ऑडिट वर्किंग पेपर होते हैं। एक तो होता है परमानेंट ऑडिट फाइल, ठीक है, परमानेंट और करंट फाइल। परमानेंट वो फाइल होती है, सिंपल सी बात है कि वो वाले ऑडिट वर्किंग पेपर होते हैं जो वर्किंग पेपर हमारे हर साल काम आएंगे, ठीक है, जो एक बार बन गए, जैसे कि M O A A O A, M O A A O A तो कंपनी एक ही बार बनाती है, ठीक है। <clears throat> उसको चेक करके जो भी हमने ऑब्जर्वेशन अपनी रखी परमानेंट यानी M O A, O A, A O A check करके जो भी हमने अपनी ऑब्जर्वेशन, अपनी ओपिनियन, अपने डॉक्यूमेंट बनाए, अपनी वर्किंग फाइल बनाई, वो तो हमेशा वही रहेगी। तो कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट होते हैं जो कि हमारे हर साल काम आएंगे, ठीक है। Audit, M O A, A O A, company कैसे बनी, कंपनी का मैनेजमेंट क्या है, जो मोटे मोटे चीज़ें हैं ना जो हमेशा कंपनी में एग्जिस्ट करती हैं, जो हमारे हर साल काम आएंगी, उनको चेक करते टाइम जो हमने वर्किंग पेपर बनाए हैं उनको बोलते हैं परमानेंट ऑडिट वर्किंग पेपर। अब दूसरा क्या है, current audit file. Current audit file क्या होती है, जो इस साल, अब करंट ऑडिट फाइल हो क्या सकती है, जो इस साल बैलेंस शीट है, पी एंड एल है, प्रॉफिट है, कैश फ्लो है, वो तो हर साल का अलग ही बनता है ना। जो इस साल ही काम करने से जो डॉक्यूमेंट हमने बनाए, जो वर्किंग पेपर बनाए हैं, वो सारे आ जाएंगे करंट में, ठीक है। <coughs> सीधी सी बात है, permanent audit contain information which is continuous interest and relevant in future audit, ठीक है, जो फ्यूचर ऑडिट में भी काम आएगा हमारा, सिंपल। <clears throat> जैसे कि मैंने आपको ए ओ ए एम ओ ए बताया था, है इसमें कि नहीं है? हाँ है, सॉरी। देखो ए ओ ए लोन एग्रीमेंट, आप एक बार लोन लेते हो, वो लोन एक दिन में तो खत्म, एक ही साल में तो खत्म होता नहीं है, वो सालों साल चलता है, तो वो परमानेंट एक तरह से डॉक्यूमेंट बन गया। और क्या हो गया दोस्त इंपॉर्टेंट, आपने कुछ कंट्रोल, कुछ पॉलिसीज़ बनाई हैं, इंटरनल कंट्रोल की पॉलिसी बनाई है। अब पॉलिसी तो एक ही बार बनाओगे आप यार, डेली हर साल थोड़े बनाओगे सर। पॉलिसीज़ मतलब, पॉलिसीज़ मतलब अटेंडेंस हो गया कि आपको अटेंडेंस लेनी है, पाँच सुबह नौ से छः छः बंदा काम करेगा, आपको पॉलिसी बना दी, अगर वो नहीं आएगा तो क्या होगा, आप उसकी सैलरी काट लोगे। ये भी एक पॉलिसी है, ये पॉलिसी आप हर साल तो अलग अलग बनाओगे नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ें जो होती हैं ये सब आ जाती हैं हमारी परमानेंट ऑडिट फाइल में। अब जो हर साल, हर साल क्या होता है, जो हर साल का काम होता है वो आता है हमारा ऑडिट, करंट ऑडिट में, करंट ऑडिट फाइल में। और हर साल क्या होता है, आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट चेक करते हो हर साल, profit and loss account, balance sheet, ये चीज़ें देखो मैं बार बार बोल रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाए। Cash flow, notes to account, sales register, purchase register. अब हर साल के सेल्स और हर साल हर साल के सेल्स बराबर तो होगी नहीं, ऊपर नीचे ही होगी, करेक्ट, बहुत बेसिक सी बात है। तो जो पर्टिकुलर एक ही साल का जो डेटा चेक करने पे हम अपना वर्किंग पेपर बनाते हैं वो आता है हमारा करंट ऑडिट फाइल में, ठीक है। <clears throat> अब देखो ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप पढ़ सकते हो खुद भी, लेकिन इसका मैं बेसिक बता देता हूँ। एक क्वेश्चन आता है कि audit working paper property किसकी होती है, वो ऑडिटर की होती है या फिर वो क्लाइंट की होती है? तो इस पे ना बहुत पहले कोर्ट ने जजमेंट दिया था और बाद में बहुत सारे टीम्स ने, इंस्टीट्यूट ने भी, आईसीएआई ने भी इस पे डिस्कशन किया, बहस हुई, तो ये फाइनली कंक्लूजन निकाला गया। अब क्या बहस हुई वो छोड़ दो, उस बहस के बाद ये कंक्लूजन निकला जो वर्किंग पेपर होते हैं वो ऑडिटर की प्रॉपर्टी होते हैं। कैसे? देखो, आपने तो उनसे डॉक्यूमेंट मंगाया क्लाइंट से, अब उस पर जो छानबीन की, जो अपने एविडेंस इकट्ठे किए, जो उस पर आपने बहुत सारे रूल्स लगाए कि पाँच लाख से ऊपर का चेक किया तो ये गलती निकली, ये चेक किया तो ये गलती निकली, वो जो आपने अपने बनाए हो तो आपकी मेहनत है ना, तो वो आपके वर्किंग पेपर होते हैं ऑडिटर के, वो कंपनी के नहीं होते, वो कंपनी आपसे नहीं मांग सकती। वर्किंग पेपर आपकी प्रॉपर्टी होती है, कंपनी आपसे बिल्कुल नहीं मांग सकती, और अगर वो मांग रही है, कुछ कर भी रही है, तो आपका कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है उसको देने की। बस यही चीज़ इसमें लिखी हुई है और ये इसका क्वेश्चन भी आता है, ठीक है, पढ़ लेते हैं। Working paper are the record of various audit procedure. Working paper होता क्या है? जो भी ऑडिटर्स अपने अलग अलग प्रोसीजर्स परफॉर्म करके जो सबूत इकट्ठे करता है वही तो वर्किंग पेपर होते हैं दोस्त। तो वो ऑडिटर की तो मेहनत है, तो वो ऑडिटर के ही वर्किंग पेपर माने जाएंगे, ठीक है। अब इसमें वो पॉइंट देख लेते हैं कि वो उससे मांग नहीं सकता क्लाइंट। देखो, client can not demand custody of working papers, ठीक है, आपको ये ध्यान रखना है और ये ध्यान रखना है कि ये audit procedure performed, audit evidence obtained, allocation, ये सारे जो हैं इसकी वजह से जो भी चीज़ बनती है वो audit working paper में आते हैं। इंटरनल कंट्रोल नेक्स्ट टॉपिक, चलो आज इतना ही रखते हैं, बाकी का हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। हमने बहुत डिटेल में किया है, बहुत डिटेल में, लोग इतना डिटेल में कभी नहीं जाते हैं। आपको बस क्या करना है, सिर्फ जो मैं हाईलाइट करवा रहा हूँ, <clears throat> जो इम्पोर्टेंट बता रहा हूँ, वो चीज़ें ध्यान में रखनी है और इन सबको एक बार रीड करना है। और आपको पता ही है कि मैं अगले दिन तो रिवाइज़ करा ही देता हूँ, बट स्टिल आपका काम क्या है, एक बार रीड जरूर करके आना। उसी वजह से आप आगे क्लास में कभी रेफरेंस आ जाता है तो समझने में आसानी रहती है। ठीक है दोस्तों, तो आज की क्लास ख़त्म करते हैं। चलो जी, बाय, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।